class 10th science में फिजिक्स के अंतर्गत वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लाए हैं जो बोर्ड परीक्षा के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा बोर्ड परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट है और जरूर आएगा। प्रश्न है, विद्युत बल्ब का सिद्धांत, संरचना एवं कार्यविधि समझाइए। जो विद्युत बल्ब होते हैं उनकी सिद्धांत क्या होता है, उनकी संरचना क्या है और उनकी कार्यविधि समझाइए। इसका नामांकित चित्र भी बनाइए। विद्युत बल्ब में वायु के स्थान पर नाइट्रोजन अथवा आर्गन गैस क्यों भरी जाती है? तो ये पूरा लॉन्ग क्वेश्चन है। अगर ये प्रश्न नहीं आता है तो इस तरह से पूछा जा सकता है कि विद्युत बल्ब से प्रकाश प्राप्त होने के सिद्धांत को समझाइए। ये लॉन्ग क्वेश्चन में ही आता है तो पूरा आपको लिखना होगा, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए बहुत ही सरल भाषा में इसको समझा देते हैं। तो डालेंगे उत्तर और लिखेंगे, विद्युत बल्ब का सिद्धांत विद्युत बल्ब धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है। जो विद्युत बल्ब है, विद्युत बल्ब का जो सिद्धांत है ये विद्युत बल्ब धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है। ऊष्मीय प्रभाव पर किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर, कोई भी तार है अगर उसमें विद्युत धारा प्रवाहित की जा रही है, बिजली प्रवाहित की जा रही है, तो विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है। तार में विद्युत धारा जब प्रवाहित की जाती है तो उसमें ऊष्मा उत्पन्न होती है, या कह लीजिए गर्मी उत्पन्न होती है। उसमें क्या है? गर्मी है। तो तार में गर्मी उत्पन्न होती है या ऊष्मा उत्पन्न होती है, जिससे तार का ताप बढ़ जाता है। और जब इसमें गर्मी उत्पन्न होगी तो तार का जो ताप है वो बढ़ जाएगा, अधिक हो जाएगा। अधिक ताप पर श्वेत तप्त होकर चमकने लगता है, और जब अधिक ताप हो जाता है तो सफेद हो जाता है, श्वेत तप्त हो जाता है एकदम अंगारा जैसे। और जब तप्त हो जाता है तो वो चमकना शुरू हो जाता है और प्रकाश उत्पन्न हो जाता है। ये हुआ बल्ब का सिद्धांत। इस तरह से बल्ब कार्य करता है। क्या हुआ? विद्युत बल्ब का सिद्धांत विद्युत बल्ब धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित है। ऊष्मीय प्रभाव पर किसी तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर उसमें ऊष्मा उत्पन्न हो जाती है, गर्मी उत्पन्न हो जाती है, ऊष्मा, जिससे तार का ताप बहुत बढ़ जाता है। जब गर्मी उत्पन्न होगी तो उस तार का ताप बहुत अधिक बढ़ जाएगा। जब अधिक बढ़ जाएगा तो अधिक ताप पर श्वेत तप्त होकर चमकने लगेगा। जब बहुत ज्यादा बढ़ गया है तो अधिक ताप होने से वो श्वेत हो जाएगा, बिल्कुल श्वेत तप्त हो जाएगा, और श्वेत तप्त होने पर चमकने लगता है और इस तरह से प्रकाश उत्पन्न हो जाता है और हमें प्रकाश दिखाई देने लगता है कि प्रकाश हो गया है। तो ये हो गया सिद्धांत। चलिए संरचना को देखते हैं। तो विद्युत बल्ब की संरचना, हेडिंग जरूर आपको डालना है। अब आगे क्या लिखेंगे देखते हैं।
तो विद्युत बल्ब की संरचना में यह कांच का खोखला गोला होता है। देखिए खोखला गोला इस तरह से बनाया जाता है, कांच का एक खोखला गोला है जिसमें निर्वात होता है। निर्वात का मतलब इसमें कोई भी गैस नहीं भरी जाती है, एकदम निर्वात होता है। या फिर N2 भर देते हैं, या फिर इसमें निर्वात के अलावा अगर निर्वात नहीं है तो क्या भरते हैं, नाइट्रोजन गैस भर दी जाती है। अगर निर्वात नहीं है तो नाइट्रोजन गैस भर देते हैं। इसके ऊपरी भाग पर पीतल की टोपी लगी होती है। यहां आपने देखा होगा जो बल्ब होता है ये पीतल की टोपी होती है, पीतल की टोपी लगी होती है और इसके दोनों तरफ पिन होती है। देखिए एक इधर भी पिन है और एक इधर भी पिन है, तो दोनों तरफ इसके पिन होती है। यह पिन बल्ब को होल्डर में लगाने में हेल्प करती है। जो ये पिन है, अगर बल्ब को हम होल्डर में लगाते हैं, फिट करते हैं, तो ये हेल्प करती है, इसी की सहायता से ये होल्डर में फंस जाता है। तो यह पिन बल्ब को होल्डर में लगाने में हेल्प करती है। बल्ब के अंदर टंगस्टन का बारीक तार कुंडली के रूप में लगा होता है और जो इसमें टंगस्टन का तंतु होता है, ये तंतु टंगस्टन का होता है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि जो बल्ब के अंदर तंतु लगा होता है वो किस धातु का होता है, तो टंगस्टन का होता है। तो टंगस्टन का बारीक तार इसमें कुंडली के रूप में लगा रहता है। और टंगस्टन का तंतु क्यों लगाया जाता है? क्योंकि इसका गलनांक उच्च होता है। टंगस्टन का गलनांक बहुत ज्यादा ऊंचा होता है, इसलिए ये गलता नहीं है। और बल्ब को ऊपर से लाख या चमड़े से बंद कर देते हैं। यहाँ आपने देखा होगा काला काला लगा रहता है, तो वो लाख है या चमड़े से बंद कर दिया जाता है ताकि इसमें वायु प्रवेश ना कर पाए। लाख या चमड़े से बंद कर देते हैं ताकि इसमें वायु ना घुस पाए, वायु प्रवेश ना कर पाए। तो ये हो गई संरचना। चलिए अब कार्यविधि को देख लेते हैं, कार्यविधि कैसे है। देखिए आप हेडिंग डालेंगे बल्ब की कार्यविधि, बढ़िया से हेडिंग डालकर लिखना है आपको। तो जब विद्युत धारा बल्ब में प्रवाहित की जाती है तो टंगस्टन का फिलामेंट गर्म होकर चमकने लगता है। जैसे ही विद्युत धारा को बल्ब में प्रवाहित किया तो इसमें जो टंगस्टन का तंतु होता है ये खूब गर्म हो जाता है, इतना गर्म हो जाता है कि बिल्कुल तप्त श्वेत हो जाता है गर्म होकर के, और चमकने लगता है। इस प्रकार से प्रकाश देना शुरू हो जाता है, प्रकाश देने लगता है। इस प्रकार विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में बदल जाती है। जो विद्युत ऊर्जा थी ये किसमें बदल गई? विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में चेंज हो जाती है, बदल जाती है। तो विद्युत ऊर्जा से प्रकाश ऊर्जा किससे बदलती है? बल्ब के द्वारा बदल जाती है। घरों में प्रयोग किए जाने वाले बल्ब विभिन्न सामर्थ्य के होते हैं। जो घर में बल्ब हम लोग प्रयोग करते हैं वो विभिन्न सामर्थ्य के होते हैं। आपने देखा होगा कि इतना पावर का है बल्ब, ये इतना पावर का बल्ब होता है। तो घरों में प्रयोग किए जाने वाले बल्ब विभिन्न सामर्थ्य के होते हैं। बल्ब पर उनकी सामर्थ्य तथा विभवांतर लिखे होते हैं। जब आप बल्ब को देखेंगे तो उसकी सामर्थ्य भी लिखी होगी, उसका विभवांतर भी लिखा होगा। सामर्थ्य क्या है अगर नहीं जानते हैं तो हमारे चैनल में अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देखिए। विभवांतर पर बहुत ही अच्छा चित्र की सहायता से मैंने समझाया है, एक बार आप देखोगे तुरंत समझ में आ जाएगा, जाकर के देखिए। तो साधारण कोटि तथा कम सामर्थ्य के बल्बों के भीतर निर्वात होता है। जो साधारण कोटि के बल्ब होते हैं, जो कम सामर्थ्य वाले बल्ब होते हैं, इन बल्बों के भीतर निर्वात होता है, कुछ नहीं होता, बिल्कुल खाली स्थान होता है। परंतु उच्च सामर्थ्य के बल्बों में नाइट्रोजन अथवा आर्गन गैस भरते हैं। जो उच्च सामर्थ्य वाले होते हैं, हाई पावर वाले जो होते हैं, उन बल्बों में नाइट्रोजन गैस या फिर आर्गन गैस भर दी जाती है। या तो नाइट्रोजन या तो आर्गन गैस भर देते हैं, जिससे तंतु का वाष्पीकरण नहीं हो पाता है। यानी जिससे जो तंतु है उसका संक्षारण नहीं हो पाता, उसका वाष्पीकरण नहीं हो पाता है और बल्ब की दक्षता भी बढ़ जाती है। इस तरह से बल्ब की आयु और दक्षता बढ़ जाती है। संक्षारण नहीं होगा तो वो खत्म नहीं होगा, तो उसकी दक्षता बढ़ जाएगी, काफी दिनों तक चलेगा और उसकी आयु भी बढ़ जाएगी, यानी वो काम भी अच्छा करेगा और उसकी आयु भी बढ़ जाएगी। तो कुल मिलाकर के कार्यविधि में जो मैंने बताया, जब विद्युत धारा बल्ब में प्रवाहित की जाती है तो टंगस्टन का फिलामेंट गर्म होकर चमकने लगता है और प्रकाश देने लगता है। इस प्रकार विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में चेंज हो जाती है। तो विद्युत ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में कैसे चेंज होती है? तो बल्ब के द्वारा चेंज होती है। घरों में प्रयोग किए जाने वाले बल्ब विभिन्न सामर्थ्य के होते हैं और बल्ब पर उनकी सामर्थ्य तथा विभवांतर लिखे होते हैं। साधारण कोटि तथा कम सामर्थ्य के बल्बों के भीतर निर्वात होता है। जो साधारण कोटि के बल्ब होते हैं, सिंपल बल्ब होते हैं, उनमें कम सामर्थ्य होती है, इसलिए उनके भीतर निर्वात होता है, कोई भी गैस नहीं भरी जाती है। लेकिन जो उच्च सामर्थ्य के बल्ब होते हैं, इन बल्बों में नाइट्रोजन अथवा आर्गन गैस भर देते हैं, जिससे तंतु का वाष्पीकरण नहीं होता है और वो बल्ब वो अच्छा काम करता है, अच्छी दक्षता उसकी हो जाती है और उसकी आयु भी बढ़ जाती है। तो इस तरह से बल्ब की कार्यविधि पूरी हो जाएगी। अगर अच्छी तरीके से आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर जरूर कीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।